मेरे सभी प्यारे प्यारे दर्शकों को Navratri की हार्दिक शुभकामनाएँ। आज दुर्गा सप्तमी के इस पावन अवसर पर मैं आप सबों के लिए मिलेट सीरीज़ के अंतर्गत एक बहुत ही हेल्दी रेसिपी लेकर आई हूँ। जी हाँ दोस्तों, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ सामक चावल barnyard millet से बनने वाले हलवे की रेसिपी। उम्मीद है पसंद आएगी। तो दोस्तों चलिए आज की रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ लिया है मैंने barnyard millet, जिसको कि सामक के चावल या व्रत के चावल के नाम से भी जाना जाता है। इसमें फाइबर और प्रोटीन प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। इसे मोटा अनाज कहते हैं, इसलिए इसे बनाने के लिए, इसकी कोई भी रेसिपी बनाने के लिए आपको इसे ओवरनाइट सोक करके रखना बहुत ज़रूरी है ताकि ईजिली डाइजेस्ट हो पाए। अब यहाँ मैं तैयारी कर रही हूँ रेसिपी के लिए। तो यहाँ लिया मैंने नॉन स्टिक पैन और उस पर साथ ही साथ वन फोर्थ कप देसी गाय का घी लिया है। गाय का घी हमारे कोलेस्ट्रॉल को मेंटेन करने में काफ़ी हेल्पफुल होता है। जैसे ही घी गर्म हुआ, यहाँ मैंने डाले हैं अपने चॉप्ड आलमंड्स और साथ ही साथ मैं डाल रही हूँ अपने चॉप्ड काजू। आप चाहें तो अपने मनपसंद के दूसरे ड्राई फ्रूट्स भी चॉप करके यहाँ पे मीडियम फ्लेम पर इनको हम सौटे करने वाले हैं अच्छी तरीके से। तो ये हमारा हो गया सौटे, मैंने फ्लेम को किया स्विच ऑफ और अब इस सभी हमने जो फ्राई किए थे ड्राई फ्रूट्स को, इनको हम निकाल कर एक दूसरे बर्तन पे ठंडा होने के लिए रख देने वाले हैं। अब इसी नॉन स्टिक पैन में जो कि हमारी घी बची हुई है उसमें मैं ओवरनाइट सोक्ड मिलेट लूँगी हाफ कप और इसको मैं अच्छी तरीके से सौटे करूँगी मीडियम फ्लेम पर ताकि इसमें हल्का पिंकिश कलर आ जाए। भुनने से हलवे का जो स्वाद है बहुत अच्छा आता है। तो इसे हल्की आंच पर थोड़ी देर के लिए हमें भुनना है। तो ये देखिए इसमें से हमारा घी रिलीज़ हो गया, that means हमारा जो मिलेट है अच्छी तरीके से भुन चुका है। तो जब भी हम कोई भी हलवा बनाते हैं, चाहे हम सूजी का बनाएं या आटे का बनाएं, उसे हम पहले सौटे ज़रूर करते हैं ताकि उसका स्वाद हमारा बहुत अच्छा आएगा। अब इसमें मैं डाल रही हूँ वन कप मिल्क। यहाँ फुल फैट मिल्क लिया है तो प्रपोर्शन आपको याद रखना है। यदि आप हाफ कप मिलेट लेते हैं तो आपको फुल कप एक गाय का या फुल फैट मिल्क लेना है और इसको मीडियम फ्लेम पर हम अच्छी तरीके से उबलने के लिए छोड़ देंगे। और साथ ही साथ इसमें कलर और फ्रेगरेंस के लिए मैंने डाला है केसर के कुछ धागे। ये टोटली ऑप्शनल है, आप चाहें तो इसे अवॉइड भी कर सकते हैं।
और अब इसको मैं ढक दिया है और ढक कर इसको पकने के लिए करीबन 10 से 15 मिनट लगेगा। और बीच-बीच में इसको चलाना ना भूलें। तो देखिए ये हमारे मिलेट अच्छी तरीके से दूध में पक चुके हैं और एक बड़ी भीनी भीनी खुशबू आ रही है और लग रहा है इसे अभी खा लें, बट इसे अभी ये नहीं खा सकते क्योंकि बना रहे हैं हलवा, तो इसमें मिठास डालना तो बहुत ज़रूरी है। तो यहाँ लिया है मैंने वन फोर्थ कप चीनी। आप चाहें तो गुड़ का भी प्रयोग कर सकते हैं और चाहें तो आप मिश्री भी प्रयोग कर सकते हैं। अब इसको डाल ढककर मैंने इसको पकने के लिए मीडियम फ्लेम पर छोड़ दिया था। चीनी में मिलेट एक बार और अच्छी तरीके से पक चुका है और हमारा हलवा हो गया है रेडी। अब इसमें मैंने अपने जो फ्राई ड्राई फ्रूट्स करे थे उसको मैंने इसमें मिक्स कर दिया है अच्छी तरीके से। एक मिनट के लिए अच्छी तरीके से इसको हम चलाएंगे। तो उम्मीद करती हूँ आज की रेसिपी आपको पसंद आ रही होगी। रेसिपी पसंद आ रही है दोस्तों तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अब इस हलवे को मैंने ढक कर रेस्ट के लिए पाँच मिनट के लिए छोड़ दिया है। तो ये हो गया हमारा barnyard millet सामक चावल या व्रत के चावल का healthy delicious mouth watering halwa. तो रेसिपी पसंद आए तो don't forget to like, share and subscribe my channel. Thank you for watching. Bye bye.